हेलो गैस कैसे हैं आप लोग स्वागा थे आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गैस की अपपो K12X 5G फोन में आप लोग फेस लोग कैसे लगा सकते हो अगर आपके पास एक आपको K12X 5G फोन है और इस फोन में जो है आपको फेस लोग लगाना है अगर आपके phone में pattern lock लगा हुआ है, pin लगा हुआ है, या fingerprint lock लगा हुआ है तो इन सब को जो आपको डालना होगा, ठीक है guys, pattern lock लगा हुआ है तो pattern को डालना होगा pin लगा हुआ तो pin को डालना होगा, finger pin को भी आपको डालना होगा लेकिन एक ऐसा ही फेस लोग जिसको आपको कही बर भी नहीं डालना है, सिर्फ आपको अपने front camera की तरब देखना है, तो आपका लोग खुल जाएगा, तो अगर आपको बार बार पेटरन पीन या फिंगर पीन नहीं डालना है, आप लोग चाहते हो कि फेस जो आपके screen के है, फेस लोग को लगाने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस phone के settings में जाना है, settings में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे scroll down करेंगे, तो आपका एक option मिलेगागा इस password and biometrics का, तो इस password and biometrics के option पे click कर देना है, click करने के बाद add face का option आएगा, तो इस add face के option पे click करें तो आपका जो front camera आएगा, इस वो open हो जाएगा, और इस front camera के बीच में आपको अपने face को डाल देना है, तो मैंने अपने face को डाल दिया था का इस और डालते ही, या पर हमारा face lock जो वो activate हो चुका है भी देख सकते, या पर lock करेंगे screen को, तो या पर face lock जो आ चुका है, face को दिखाती आपका lock जो है वो खुल जाएगा, तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने oppo k12x 5G phone में आप लोग face lock लगा सकते हो, तो कैसा लगागा इस आप लोगो को कोई वीडियो, अगर वीडियो पसान आए हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और चैनल को भी subscribe जरू से कर लिजिए, मिलता है का लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए, बाई